नमस्कार आप सभी का स्वागत आपके अपने चैनल आशी चीक नामी तो बात करते हैं आज आपके सामने बहुत nationalid क्यों पास नाम के पास दया है जिसका नाम आपके पास है en memories a classical कि आपको देते हैं इस वीडियो के माधम से तो अपने नों बनाते रहें मेंनने पोईंट्स आपको लिखवाते रहेंगे जोस्त बात करते हैं आज आपके सामने इस लाईय कि अंब नाम है क्लसे का झोरी आपके पास ये फेल क्यों हुई क्वांटम की सरुवात क्यों हुई तो दोस्तों सबसे पहले आपसे निमेतर है आप वीडियो के लिंक को सेर कर दें ताकि सभी जुड़ सके और अपना फायदा उठा सके अपनी नोस बना सके तो दोस्तों बात करते हैं आज आपके सामने काफी तो दोस्तों आपने लिंक को सेर कर दिया होगा तो बात करते हैं वाई इसमें पहला पॉइंट क्या होता है आप नोट कर लें में सारे पॉइंट बात आती है आपके सामने Stability of Atom की बात आती है आप इसके अंदर देखें वाई पॉइंट ही है आपका Stability of Atom Atom के जो Stability होती एतम अभी पता है वही छोटे पार्टिकल जिम् से मिल प्याप का Atom बढरता है दोस्तों Atom की जो Stability है वो आपके पास किस प्रतार की है यह इसको Classical myths और यह इस प्रेंद ने कर पाया कैसी एस्पर्इन ने कर पाया आपके सामने पूरी जानकरी देते हैं तो पहला पनलोड करें stability of a atom का अब बात करते हैं आपके सामने atom के अंदर आपको पता वह positive और negative दोस्तों दो चार्ज से मिलके आपके पास बनता है positive और negative चार्ज अब बात करते हैं जो positive और negative चार्ज है दोनों के बीच में आपके पास क्या होता है attraction होता है दोनों के बीच में क्या होता वही attraction होता है दोनों के बीच में अब बात करते हैं attraction के बाद after a certain time after a certain time certain time के बाद जो positive और negative charge क्या करें है आपस में attract करें है मतलब आपके पास एक जिगह पर आगे और एक जिगह पर आपके पास collapse हो चुके दोस्तों यहां से आपके पास क्या आगे charge की value जीरो आगे आपके पास collapse होने के बाद आपके पास मतलब collapse हो गे तो जीरो हो गे तो यह classical theory के according तो आपके पास kuch atom है आपके पास कुछ है नहीं दोस्तों इसको किस ने किया क्वांटम मेकेनिक्स दोस्तों इसलिए आया क्लासिकल थोरी आपके पास पहला पॉइंट आपके पास क्लासिक दोरी आपके पास क्वार्ण को एक्सब्लेडी नहीं कर पाया फिर बात करते हैं इसको explain किसने किया quantum mechanics ने इसको explain किया और quantum mechanics ने क्या बताया जो आपके पास positive charge nucleus पे रहता है positive charge आपके पास nucleus पे रहता है negative charge आपका revolve करता है electro negative charge आपका revolve करता है इन इस तेन ओर्बिट के अंदर दोस्तों रिवल करते हैं ये बात ते किसने कही quantum mechanics है गई दोस्तों atom को stability को explain को रहा पाया quantum mechanics कर पाया ये atom की stability को explain है ये आपके पास classical theory नहीं कर पाये तो दोस्तों पहला point आपके पास है stability of atom और आपके पास ये note करें और अपने सब्दों में दोस्तों ये लिख देना सारे के सारे point आप किसी पर काय टेंस नहीं लें पहला point नोट करिए अब बात करते हैं आपके पास आपने पहला point नोट कर लिया होगा तो बात आती है सेगंड पॉइंट के आपके पास तो सेगंड पॉइंट का आप heading डालिए जो आपके पास atom और particle क्या होते हैं आपके पास से ओब्जर्वेबल एंड डिस्टिंग से बल ऑब्जर्वेबल अब इस परेंगे शेवल इसको एक्स्प्रेंड नहीं कर पाया कैसे एक्स्प्रेंड नहीं कर पाया आपके सामने बताते हैं वे पूरा से पहले समझो आपे macro और micro particle के बारे में macro मतलब जो हमें आखों से जो particle दिखते हैं वो आपके पास macro के according आते हैं और micro मतलब छुट-छुट जो पार्टिकल रहते हैं आपके पास बात आई वो जो हम देख नहीं पाते वो आपके पास macro के अंदर आते हैं तो दोस्तों classical के according only macro particle के बारे में चर्चा हुई micro के बारे में कोई चर्चा नहीं वी दोस्तों जैसे आपके पास micro का example बात करते हैं वही आपने बोसोन नाम सुना है फर्मियोन नाम सुना है एलेक्ट्रोन नाम सुना है यह सारे के सारे क्या है वही सारे के सारे microscopic particle है माइक्रो मतलब चोटो चोटे बोसोन को explain करने के लिए बोस एनस्टाइन statics आया बोस एनस्टाइन statics आया में फर्मियोन को फर्मी डेरा ने किया और इलेक्ट्रोन प्रोट्रोन के लिए दोस्तों रधर फोड आया काफ़ी आये थे दोस्तों दोस्तों इनकी क्लासिकल के थोरी क्या माइक्रोस्कॉपटिकर एक्स्प्लेन नहीं कर पाती तो आपके पास आप नहीं कर पाते और इसका एक्जम्पल और समझी एक और यह थो पहला एक्जम्पल है और जानदें लिए इसके बारे में आप मारुत्ती 800 की बात आती मारुत्ती 800 जैसे मैं कह देता हूँ मेरे को मारुत्ती 800 च्यार कलर में चाहिए कैसे कैसे बात करते हैं आपके सामने रेड कलर में 100 कौन्टिटी ब्लू कलर में 50 कौन्टिटी yellow color में 60 quantity black color में 80 quantity दोस्तों आपके पास यह quantity है यह आपके पास क्या हो रहे इसमें observable and distinguish मतलब आपके पास जो observable मतलब आप जरू कर सकते हैं वहीं सारे के सारे point को अब जो अपनी इसमें देखा था आपके पास micro और macro का मतलब आया था micro और macro इसमें आपके पास classical electromagnetic theory है यह आपके पास microscopy जो particle होते हैं उसको explain नहीं करती only macro मतलब बड़े बड़े जो आपके पास particle होते हैं उनको explain कर पाती है यह आपके पास second point है observable and distinguishable जो आपके पास particle होते हैं इसको note करिए पोज करिए इसके बाद बात आती है आपने note कर लिया हो गए यह आप बात आती है classical theory के according कि कौण कौण से particle को आप एकस्प्रीन नहीं कर पाते कुण ओए फिनोमेन ना को तो आपके पास कितना नंबर है थर्ड नंबर फोट्टो इलेक्ट्रिक इफेक्टे एंड कॉम्टन इफेक्ट को classical theory आप कौण लिखें इट कैनोट एकस्प्रेइन फोट्टो इलेक्ट्रिक इफेक्ट एंड कॉम्टन इफेक्ट दोस्तो आपके पास इसके बारे में अलग-अलग से टोपिक होगा बहुत बड़ा टोपिक है अलग-अलग से दिन दोस्तो इसके लिए बाटेंगे अलग आप इसके बारे में थोड़ा वह देख लिए दो आपके पास classical theory of electromagnetic है यह फोटो इलेक्ट्री इफेक्ट और कॉम्टन इफेक्ट को एकस्प्रेइन नहीं कर पाई और एकस्प्रेइन किसको कर पाई यह आपके पास एकस्प्रेइन कर पाई है यह इनके माध्यम से दोस्तों बात आती है वेव थोरी के आपके पास बात आती है किनकी interference interference, diffraction, interference के फिनोमेना को, diffraction के फिनोमेना को explain करती है, कौन classical theory explain करती है, बट classical theory explain किसको नहीं कर पाई, photoelectric effect को और content effect को explain नहीं कर पाई, आप point लिखे, it cannot explain photoelectric effect and content effect, दोस्तो, photoelectric और content effect के बारे में आपके सामने पूरा lecture होगा, अलग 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 दोस्तो, content effect अलग करवाएंगे, photoelectric अलग करवाएंगे, यहाँ पर बात हो रही है, failure के point आपने लिखने है, तो दोस्तो, थर्ड नमबर point यह note करिए, पोज़ करिए, तो दोस्तो, आपने note कर लिया होगा, तो बात करते हैं, फोर्थ नमबर, फोर्थ नमबर point आती है, it cannot explain, black body, radiation कर, यह किसको explain नहीं कर पाता, black body की जो radiation कर रहू है, इसको explain नहीं कर पाता, तो दोस्तो, आप यह point लिखे, note करिए इसको भी, फिर बात आती है, आपके सामने, फिफ्स नमबर point है, spectrum of hydrogen atom को explain नहीं कर पाया, spectrum of hydrogen atom को explain नहीं कर पाया, classical electromagnetic theory explain नहीं कर पाया, बात आती है, वेव नमबर होता है, आपका जो notation आपकी ऐसे होती है दोस्तो, यह किसके बराबर होता है, one by lambda r into one by आपके पास, यहाँ पर क्या होता भई, na1 का square माइनस में n2 का square, यह आपके पास wave नमबर जब निकारते हैं, यहाँ पर पड़ते एक चीज़ के बारे हम बताएंगे भई, यह आपके पास be the wave नमबर होता है, यह आपके पास be the wave length होती है, n1 and n2 are integer होते हैं और यह integer आपके पास n1 बड़ा होता है n2 से, यह आपके पास spectrum of hydrogen atom के spectrum को जैसे आपके पास lemmer, बार्मर, पास्चन, बैकेट और fund सीरीज आती है जो आपने पास सीरीज दोस्तों पड़ी है, लेमन, बार्मर, पास्चन, बैकेट, पैफन, जो आपने दोस्तों पास यह सीरीज बढ़ चुके हैं आपने, यह जो पास सीरी जो आपने पड़ी हैं, इनको यह आपके पास spectrum of hydrogen atom के spectrum को explain नहीं कर पाता, कोण explain नहीं कर पाता, classical theory of electromagnetic explain नहीं कर पाती है, दोस्तों आपके सामने हमने बताए, failure of a classical theory of electromagnetic point, दोस्तों आपने नोट कर लिए होंगे सारे point, दोस्तों आज के लिए आपके लिए काफी important class थी, आप इन point को note कर ये, काफी important question है ये, आपके लिए काफी बार पुछ से गया है, तो दोस्तों बारे बारे से आपका सारा से लिए बस कवर करवाएंगे, आप किसी पर काई attention नहीं लें, और जो चैनल पे हमारे पहले बार आए हैं, चैनल को subscribe कर लें, और जो आपको नीचे bell icon वड़ा पटन दीख रहा है, उसको प्रेस कर लें, ताकि बविशे में आने वाले हर अपडेट आपको मिल सके, आज कलिए आपके लिए इतना ही मिलते हैं, आपको नेक्स्ट वीडियो में धन्यवाद चैनल जबार